दोस्तों thank you for coming for the review of thank you for coming. Hello guys, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस बोल्ड मूवी के रिव्यू के एपिसोड में। दोस्तों आखिर इस मूवी को हमें देखना है या नहीं, क्योंकि देखो भाई पैसा ही सब कुछ नहीं होता, यहाँ पे टाइम की भी वैल्यू होती है। तो गाइस आप लोग थिएटर में जाओ और आपको ऐसा कोई नुकसान ना हो जाए, ये मेरी जिम्मेदारी है। तो गाइस यहाँ बैठ के ईमानदारी से बात करेंगे कि इस मूवी को आपको देखना चाहिए या फिर नहीं। उससे पहले आपसे भी तो एक रिक्वेस्ट है कि भाई सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करें कि मूवी की स्टोरी कैसी है, एक्टिंग वाइज, स्क्रीन प्ले, ये सब कैसा है। उससे पहले बात कर लेते हैं कि कास्ट एंड क्रू, प्रोड्यूस किसने किया है, डायरेक्टर कौन है। देखो भाई साहब इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं करण भुलानी। बाकी बात की जाए प्रोड्यूसर तो शोभा कपूर, एकता कपूर, इवन अनिल कपूर के भी दोस्तों पैसे लगे हैं। अगर हम लोग बात करें कास्ट में कौन है तो गाइज यहाँ पे देखो वेरी टैलेंटेड bhumipednekar ने दोस्तों इसमें मेन लीड रोल का दोस्तों किरदार निभाया। वहीं इसके अलावा shehnaazgill, शिवानी बेदी, डॉली सिंह और एक इंपॉर्टेंट दोस्तों रोल है जिनका नाम है कुशा कपिला। कुशा कपिला ने भी दोस्तों काफ़ी अच्छा काम किया है। अभी गाइज बात करते हैं कि ये जो मूवी है इसकी स्टोरी क्या है और इस मूवी को आखिर आपको देखना चाहिए या फिर नहीं। देखो भाई साहब ये जो मूवी है thank you for coming is a coming of age film with a important message. दोस्तों यहाँ पे जो मैसेज कन्वे किया गया है ये काफ़ी बड़ी बात है, क्योंकि देखो भाई इन सब चीज़ों से हमारा सिनेमा दोस्तों बचता आया है और इसके ऊपर कोई बात भी नहीं करता। अगर आप लोग आम ज़िंदगी में भी देखो तो क्या होता है गाइस लेडीज़ के साथ, यहाँ पे आ, उनको ऑर्गेज्म मिला या नहीं मिला, उनकी संतुष्टि हुई या नहीं हुई, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो एक सब्जेक्ट है बहुत बोल्ड है। मे बी दोस्तों यहाँ पे जो आदमी लोग हैं गाइज उनको शायद इससे थोड़ी दिक्कत हो, लेकिन फिर भी जो गाइज सच्चाई है वो तो यहाँ पे दिखाया गया। और बोला भी जाता है गाइज जो सिनेमा है वो समाज का दर्पण है, जो अच्छी चीज़ें हैं जो बुरी चीज़ है यहाँ पे आपको दिखाना चाहिए। तो गाइज इस मूवी में जिस तरीके का सब्जेक्ट उठाया गया है ये ज़बरदस्त बात है। इसके लिए दोस्तों डायरेक्टर और राइटर को दोस्तों सलाम करना पड़ेगा। वो अलग बात है कि दोस्तों मैं भी एक मेल हूँ, लेकिन गाइज यहाँ पे बहुत सही अच्छा मैसेज उठाया गया है। देखो भाई क्या होता है गाइज यहाँ पे देखो लोगों को, लड़कियों को शादी के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रेशर किया दिया जाता है। इवन दोस्तों देखो जब नहीं हो पाता यहाँ पे लड़कों से तो वो सीधा गाइज लड़की के ऊपर इल्ज़ाम ठोक देते हैं। तो इस तरीके का गाइज समाज है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इस इस मूवी से काफ़ी कुछ बदलेगा। बाकी गाइज अगर हम लोग यहाँ पे परफॉर्मेंस पे आए तो bhumipednekar ने दोस्तों मतलब यार क्या काम किया है, वेरी टैलेंटेड दोस्तों, वेरी वर्सेटाइल। मतलब गाइज उनकी एक्टिंग बहुत सारे गाइज मैंने एक्टर्स देखे हैं लेडीज़ की अगर हम लोग बात करें फीमेल एक्टर, लेकिन गाइज देखो इस टॉपिक में ऐसे मतलब वे में दोस्तों एक्टिंग करना <laughs> काबिल तारीफ। वहीं गाइज अगर हम लोग बात करें कि bhumipednekar के अलावा किसके एक्टिंग ने सरप्राइज़ किया है, किनका रोल काफ़ी अच्छा है, तो भाई साहब shehnaazgill ने अपने गाइज कह सकते हैं कि दमदार एक्टिंग से अमेज कर दिया है भाई। यहाँ पे उनके पंजाबी एक्सेंट मज़ा बांध देते हैं। वहीं इसके अलावा दोस्तों डॉली सिंह, कुशा कपिला या फिर शिवानी बेदी, इन्होंने दोस्तों अपने काम को बहुत ही जस्टिफाइड तरीके से दोस्तों किया है। बाकी इसके अलावा दोस्तों देखो सरप्राइजिंग पैकेज है नानी का रोल, यानी कि डॉली अहलूवालिया। उन्होंने गाइस कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छा काम किया है, उनके कॉमिक टाइमिंग भी दोस्तों काफ़ी मज़ेदार लगते हैं। वहीं इसके अलावा दोस्तों करण कुंद्रा का भी इस मूवी में रोल है और उनका काम दोस्तों आपको बहुत अच्छा लगेगा। मेरे ख्याल से दोस्तों शायद उनकी पहली ये बॉलीवुड मूवी है। बाकी दोस्तों यहाँ पे एक सरप्राइज पैकेज है सलोनी का किरदार, यानी कि टीनास डॉटर। उन्होंने दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छा काम किया है, इतनी छोटी उम्र में भी बड़ी बात। बाकी दोस्तों एक स्पेशल अपीयरेंस भी है अनिल कपूर का। तो कुल मिला के दोस्तों ये जो कास्ट है काफ़ी पावरफुल है और सबकी एक्टिंग अव्वल दर्जे की है। देखो भाई यहाँ पे bhumipednekar दोस्तों एक ऐसी लड़की है जो चरम सुख की दोस्तों तलाश में है। अभी गाइस कहाँ जाके उनको वो मिलता है, ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ होगा। तो मुझे लगता है कि दोस्तों इस मूवी को थिएटर में आपको एक्सपीरियंस करना चा-, करना चाहिए। देखो बोल्ड टॉपिक है लेकिन अश्लील टॉपिक नहीं है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग इस मूवी को देखोगे तो आप रिलेट करोगे और कई ऐसे सीन हैं दोस्तों जहाँ पे आपको मज़ा आता है, यानी कि कॉमेडी टाइमिंग जो पंचेस हैं बहुत ज़्यादा हिलेरियस हैं। हिलेरियस मोमेंट दोस्तों इसमें बहुत सारे हैं भाई साहब, मानना पड़ेगा गाइस। और मुझे लगता है कि ये जो मूवी है दोस्तों ये, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ लेडीज़ वुमेन्स ही देखेंगे, हम जैसे मर्द को भी दोस्तों देखना चाहिए और समझना चाहिए कि आज आखिर किस प्रॉब्लम से गाइस वो लोग जूझ रहे हैं। बाकी गाइस यहाँ पे यार मानना पड़ेगा जितने भी एक्ट्रेस हैं इन्होंने दोस्तों अपने कंधों के ऊपर किस तरीके से इस मूवी को उठाया है। बाकी गाइस यहाँ पे देखो स्टोरी आगे बढ़ती है तो जो म्यूज़िक है ना इसका वो मदद करता है। कई बार ऐसा होता है कई मूवीज़ के म्यूज़िक दोस्तों मतलब बोलते हैं कि यार ये सब गाने क्यों आ रहे हैं, हटाओ इसको, लेकिन दोस्तों ये जो म्यूज़िक चलता है ना इसके साथ ये काफ़ी सुनने में अच्छा लगता है। तो म्यूज़िक भी दोस्तों इसका काफ़ी अच्छा है। बाकी बोल्ड टॉपिक को इस वे में भाई कौन पेश करता है भाई, ऐसे अंदाज में दोस्तों दिखाया गया है कि फनी वे में दोस्तों हमने एक सीरियस टॉपिक के ऊपर दोस्तों बात कर ली, जो कि गाइज अभी समाज के लिए मुझे लग रहा है कि ज़रूरी भी है, यानी कि कमिंग एज ऑफ यहाँ पे जो पीपल्स हैं दोस्तों उनके लिए ये जो मूवी है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। और मुझे लगता है कि जिन्हें फ्रेश यूनिक कंटेंट देखना है वो इस मूवी को दोस्तों एक बार थिएटर में आके ज़रूर देख सकते हैं। और मैं अगर दोस्तों रेटिंग की बात करूँ तो मैं इसको पाँच में से भाई चार स्टार ज़रूर दूंगा, क्योंकि इस मूवी ने दोस्तों मुझे दिलाया है क्या मज़ा, तो आप लोग ज़रूर देखें। बाकी दोस्तों जो क्लाइमैक्स है भाई साहब कह सकते हैं कि दोस्तों मूवी की जान है, मतलब ऐसा क्लाइमैक्स आउटस्टैंडिंग। क्या कहना है आपका बताओ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।